हमारे channel agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूं B Sc agriculture 4th semester का जो अभी अभी पेपर हुआ है introductory agro meteorology and climatic change का, उसकी answer key लेकर आया हूं। दोस्तों ये सीरीज जो है सी हमारे पास दी हुई है, आपकी यदि सी है तो इसी अकॉर्डिंग में मैच कर सकते हैं, वरना आप जहां से आपका चालू हो वहां से मैच कर सकते हैं। दोस्तों आज का पेपर बहुत ही ईजी आया था, जिसने थोड़ा भी दिमाग लगा कर किया होगा उसके 35 प्लस नंबर होंगे। तो चलता हूँ क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई में सबसे कम होती है तो जो होती है ऑप्शन डी सही होगा, ध्रुवीय क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, समुद्र तट पर औसत वायुमंडलीय दाब होता है तो कितना होता है? तो ऑप्शन बी होगा राइट इसमें, 1013.25 मिलीबार। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वर्षा जैसी मौसम की घटनाओं में होती है तो क्या होता है दोस्तों? क्षोभ मंडल, ऑप्शन सी राइट होगा इसका। नेक्स्ट आता है, मानसून शब्द है तो दोस्तों किस भाषा से लिया गया? अरबी भाषा से लिया गया है। दोस्तों ये नोट्स में क्वेश्चन पड़ा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, फसल उत्पादन के लिए अनुकूल ताप तापमान है तो कितना टेम्परेचर है फसल उत्पादन के लिए? ऑप्शन डी राइट होगा, 20 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट आता है, उत्तर प्रदेश में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं दोस्तों? तो 9 है दोस्तों, ये भी मैंने डाला हुआ था अपने नोट्स में क्वेश्चन, यदि आपने वीडियो देखी होगी तो काफ़ी मदद आपको मिली होगी। नेक्स्ट आता है, विश्व मौसम विश्व मौसम दिवस मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है? 23 मार्च को मनाया जाता है, option D is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वर्षा वाले बादल होते हैं तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत ही ईजी था, ऑप्शन डी इसका राइट होगा, ए एंड बी दोनों होगा, वर्षा स्त्री मेघ और कपासी बादल वर्षा मेघ दोनों होंगे, तो ऑप्शन इसका डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, भारत में मानसून के आरंभ की तिथि है तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन पड़ा हुआ था, फर्स्ट जून से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, वायु की गति अत्यधिक हो जाने पर वायुमंडल की दशा हो जाती है तो option B is the right होगा, अस्थिर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्यमंडल तथा आयन मंडल के मध्य संक्रमण पेटी होती है तो कौन सी होती है? मीजोपॉज होती है, option C is the right होगा। नेक्स्ट आता है, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो ये नई दिल्ली में है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन मैंने डाला हुआ था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है 13 नंबर, पृथ्वी के तरल भाग को इस रूप में जाना जाता है तो जलमंडल के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों 14 नंबर, अल्पावधि मौसम पूर्वानुमान की अवधि के लिए उपयुक्त है तो कितना? तो option A is the right होगा, 1 से 3। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, एक वर्षा का दिन वह है जो दिन में वार्षिक वर्षा प्राप्त कर रहा हो तो कितनी दोस्तों? तो इसमें 2.5 मिलीमीटर या उससे अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, दिन और रात के परिणाम हैं तो किसके दोस्तों परिणाम है? तो option A is the right होगा, घूर्णन के। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, रेडियो संचार के लिए वायुमंडल की कौन सी परत उत्तरदायी है? तो दोस्तों ये जो होता है आयन मंडल उत्तरदायी होता है, option C is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है तो दोस्तों कैसे घूमती है? Option A is the right होगा, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पृथ्वी और सूर्य की निकटतम बीच की दूरी है तो कौन सी होगी? Option B is the right होगा, उपसौर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पृथ्वी के चारों ओर के गैसीय आवरण को कहते हैं तो दोस्तों क्या कहते हैं? तो इसमें ऑप्शन बी राइट होगा, वायुमंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वायुमंडल में नमी धारण करने की क्षमता मुख्य रूप से इस पर निर्भर करती है तो किस पर निर्भर करती है? तापमान, टेम्परेचर पर। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कौन सी गैस वायुमंडल के कुल आयतन का लगभग अठहत्तर परसेंट है? तो कौन सी है दोस्तों? नाइट्रोजन। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ग्रीन हाउस गैसों के द्वारा पृथ्वी का औसत तापक्रम 2050 तक बढ़ जाएगा तो option A is the right होगा, जीरो पॉइंट फाइव डिग्री से one point five degree centigrade. Next question आता है दोस्तों, चौबीस नंबर, ग्लोबल वार्मिंग शब्द का प्रयोग हुआ था तो कब हुआ था? 1975 में हुआ था। Option A is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ओजोन परत को क्षति पहुंचाने वाला प्रमुख उत्पाद है तो कौन है? Option C is the right होगा, C F C chlorofluorocarbons. Next question आता है, ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य रूप से पाई जाने वाली गैस है तो option A is the right होगा, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और एन टू ओ और तथा C F C. Next question आता है, दैनिक परिवर्तन गति के द्वारा के समय वायुमंडलीय दाब में परिवर्तन होते हैं तो ऑप्शन इसमें बी राइट होगा, दिन और रात। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, मौसम उपग्रह निदेशालय स्थित है तो कहाँ पर है? दिल्ली में है, न्यू दिल्ली, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्य कपासी बादल की ऊंचाई पाए जाते हैं तो कितनी ऊंचाई पर? तो option A is the right होगा, दो से छः किलोमीटर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चक्रवात प्रतिचक्रवात के पीछे चलते हैं तथा इनकी गति किलोमीटर प्रति घंटा होती तो कितनी होती? दस से पंद्रह होती, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, क्लाइमेटोलॉजी शब्द की उत्पत्ति हुई है तो किस भाषा से हुई है? तो ग्रीक भाषा से हुई, ऑप्शन ए बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पृथ्वी पर पाई जाने वाली जलवायु की चर्चा करने वाला विज्ञान कहलाता है तो क्लाइमेटोलॉजी कहलाता है, option A is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मौसम विज्ञान की उत्पत्ति अरस्तु के प्रसिद्ध ग्रंथ से हुई है तो किससे हुई है? मेटीरियोलॉजिका से हुई, option B is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, क्लीमा शब्द का अर्थ होता है तो क्या होता है? ढाल होता है, स्लोप, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अत्यंत अल्पावधि अनुमान तक की अवधि का होता है तो कितना? तो बारह घंटा होता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, केंद्रीय मौसम विज्ञान वेधशाला स्थित है तो कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, इनसैट का पूरा नाम है तो क्या दोस्तों है? ऑप्शन ए राइट होगा इसमें, Indian national satellite, option A right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना हुई थी तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मौसम पूर्वानुमान की विधि है तो इसमें सभी विधि होंगी, ऑल ऑफ अबव होगा, डी होगा, मार्ग विधि भी होगी, भू विक्षेपी वायु विधि और समदाब प्रवणता विधि होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है चालीस नंबर, दिन प्रतिदिन की मौसम की स्थिति की विविधता का संयोजक है तो कौन है दोस्तों? तो इसमें क्लाइमेट होगा, जलवायु, option B is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पारे का हिमांक होता है तो दोस्तों इसमें गलत छप गया है, इसमें उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड है इसमें, लेकिन माइनस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, समुद्र तट पर वायुमंडलीय दाब का मान होता है तो कितना होता है दोस्तों? तो इसमें एक हज़ार तेरह मिलीबार होता है, बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, स्वचालित वायुमंडलीय दाब मापक है तो किसका है? बैरोमीटर का, option D is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों चौवालीस नंबर, सौ मिलीबार किसके बराबर होता है? तो तीन पॉइंट वन फोर इंच के बराबर होता है, option C is the right होगा। नेक्स्ट आता है, स्वचालित वर्षा मापक यंत्र है तो कौन सा है दोस्तों? तो इसमें जो होगा ऑप्शन ए राइट होगा, हाइटोग्राफ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, जब चक्रवात का विकास वक्र पथ पर है तो उसकी गति क्या होगी? बढ़ जाती है, तो option A is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सैंतालीस नंबर दोस्तों, ड्रिजल में वर्षा बूंद का आकार कितना होता है? तो जीरो पॉइंट पाँच मिमी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वर्षा बूंदों का व्यास होता है तो कितना होता है? तो option B is the right होगा, जीरो पॉइंट फाइव से सेवन मिलीमीटर तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है तो किस पर निर्भर करती है दोस्तों? वायुमंडल की आर्द्रता पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में मानसूनी वर्षा होती है तो किस मानसून से होती है दोस्तों? दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है, ये भी मैंने नोट्स में क्वेश्चन दोस्तों डाला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन मंडल परत की ऊंचाई तक पाई जाती है तो किस परत की ऊंचाई तक पाई जाती है? अट्ठारह से तीस किलोमीटर तक पाई जाती है, option A is the right होगा। नेक्स्ट आता है बावन नंबर क्वेश्चन, क्षोभ मंडल की परत वायुमंडल में कितनी ऊंचाई पर पाई जाती है? तो जीरो से अट्ठारह किलोमीटर तक पाई जाती है, इसको ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों तिरपन नंबर, कौन सी गैसें वायुमंडल के अट्ठानबे से अधिक भाग को घेरे हुए हैं? तो इसमें दोस्तों नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होगा, option B is the right होगा। नेक्स्ट आता है, वात सूचक का उपयोग निर्धारित करने के लिए किया जाता है तो किसको दोस्तों? वायु की दिशा को, option C is the right होगा। दोस्तों ये भी नोट्स में क्वेश्चन पड़ा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पचपन नंबर, सममंडल परत समुद्र तट तल से तक वायुमंडल की ऊंचाई तक पाई जाती है? तो इसमें 900 किलोमीटर 90 किलोमीटर होगा, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मौसम के घटक हैं, तो दोस्तों ऑल ऑफ अबव होगा, इसमें उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी रही सही होगा। नेक्स्ट होता है सत्तावन नंबर क्वेश्चन, एक समान वायुमंडलीय दाब को कहते हैं तो क्या कहते हैं? समदाब रेखा कहते हैं, option A is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रत्येक 900 फीट की ऊंचाई पर वायुमंडलीय दाब में की कमी होती है तो कितनी कमी होती है दोस्तों? चौंतीस मिलीबार की कमी होती है, option A is the right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है उनसठ नंबर, राजस्थान की जलवायु कैसी है? तो दोस्तों हॉट एंड ड्राई है, तो गर्म और शुष्क होगा, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतीय सुदूर संवेदन एजेंसी स्थित है, तो रिमोट सेंसिंग एजेंसी दोस्तों कहाँ है? तो हैदराबाद में है। दोस्तों इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कल का जो पेपर होना है एग्री इन्फॉर्मेटिक्स का, उसके मैं नोट्स डालूं तो सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
अच्छा भैया।